सुप्रभातम, नमो नमः। मैं श्रीमती LPSAVANI VIDHYABHAVAN से शीतल शालिग्राम आपको कक्षा सातवीं का प्रथम पाठ Vandana के बारे में जानकारी दूंगी। इस पाठ में सबसे पहले सरस्वती माता की स्तुति गाइए, बट उससे पहले हम सारे श्लोक एक बार गा लेंगे, फिर उसका अर्थ समझेंगे। या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। पठामि संस्कृतं नित्यं, वदामि संस्कृतं सदा, ध्यायामि संस्कृतं सम्यक्, वन्दे संस्कृतमातरम्। शुभं करोतु कल्याणम्, आरोग्यं धनसम्पदम्, शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तु ते। मूकं करोति वाचालं पङ्गुलङ्घयते गिरिं, यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दं माधवम्। विद्यार्थी मित्रों, अब हम जिस श्लोक को गाए हैं उसी श्लोक के सारे अर्थ अब हम वन बाय वन समझेंगे। या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। यानी यह श्लोक देवी सरस्वती माता की आराधना, अर्चना और स्तुति करने वाला श्लोक है। इस श्लोक में भूलोक पर रहने वाले सारे मनुष्य में विद्या की शक्ति आए और यह देवी सरस्वती माता को हम वंदन के लिए यह श्लोक रचा गया है, ताकि देवी का आशीर्वाद सदैव मनुष्यगण पर रहे। पुरातन काव्य में यह श्लोक ऋग्वेद में गाया गया है। उपनिषदों में कहा गया है, देवी सरस्वती ज्ञान की भी देवता है।
पुस्तक के प्रारंभ में विद्यारूपी रही देवी सरस्वती को वंदन करने में आया है। यह देवी सभी प्राणी मात्रा में विद्या के रूप में विराजमान है और उसे हम सदैव नमन करते हैं। इसीलिए कहा गया है नमस्तस्यै नमस्तस्यै। अब हमने इसका हिंदी अनुवाद देखा। अब English. Bowing bowing again and again to goddess existed in the form of learning in all animals. Next, पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा ध्यायामि संस्कृतं सम्यक वंदे संस्कृत मातरम। यानी विद्यार्थी मित्रों, अब हम संस्कृत भाषा रूपी माता को नमन करेंगे। संस्कृत को संस्कृत को संस्कृत भाषा की जननी भी माना जाता है। संस्कृत उत्तराखंड की अधिकारिणी भाषा माना जाता है। अरब लोगों अरब लोग भारत में दाखिल होने से पहले संस्कृत भाषा भारत की राष्ट्रीय भाषा मानी जाती थी। नासा के मुताबिक संस्कृत भाषा सबसे स्पष्ट बोली जाने वाली भाषा है। संस्कृत ऐसी एक भाषा है जिसे बोलने में सभी मांसपेशियों का उपयोग होता है। संस्कृत सीखते समय दिमाग तेज हो जाता है और याद शक्ति बढ़ जाती है। इसीलिए लंदन और दूसरे देशों में संस्कृत के बहुत ज्यादा संस्कृत भाषा को बहुत ज्यादा प्राधान्य दिया गया है। इसीलिए विद्यार्थी मित्रों, जैसे इस श्लोक में कहा गया है कि रोज संस्कृत भाषा को मैं लिखूंगा, मैं रोज संस्कृत भाषा बोलूंगा और संस्कृत का ध्यान अच्छी तरीके से करूंगा। मैं संस्कृत भाषा रूपी माता को वंदन करता हूँ। यह हुआ हिंदी अनुवाद। अब इंग्लिश में। I always read Sanskrit, I always speak Sanskrit, I meditate Sanskrit well, I bow to the mother Sanskrit language.
नेक्स्ट, शुभम करोतु कल्याणम आरोग्यम धन संपदम शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योतिर्नमस्तुते। विद्यार्थी मित्रों, अब हम अंधकार में प्रकाश फैलाने वाले दिए की ज्योति को वंदन करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बात कहना चाहूंगी। जब हम सामान्यतः किसी देवता की पूजा करते हैं तो हम क्या जलाते हैं पहले? दीपक। तो हमारे मस्तिष्क में पहले यह बात आती है तो हम तेल या घी का दिया जलाते हैं। लेकिन आज भी हिंदू संस्कृति में संस्कृति संस्कृति में संस्कृति में दिए को पूजा के आरंभ में जलाया जाता है। दीपक जलाने से नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह दूर हो जाता है। विद्यार्थी मित्रों, अब हमने इसका अर्थ यह है जानने से पहले दिए का बहुत सारा महत्व बताया गया है कि हम घर में दीपक क्यों जलाते हैं। हमने प्रार्थना की है कि हे दीपक की ज्योति, अब हम आपको नमस्कार करते हैं, मेरे लिए सारे कल्याण के रास्ते उजागर कीजिए, सुख रूपी संपदा अर्थात धन वैभव दीजिए। अगर मेरे प्रति कोई बैर भावना किसी की उत्पन्न हुई हो तो उसका बैर बुद्धि का नष्ट करके उसके प्रति सद्बुद्धि बढ़ाए, मेरे प्रति उजाला प्रज्वलित कीजिए। हे दीपक की ज्योति, आप स्वयं ईश्वर स्वरूप हो। यदि मेरे द्वारा किए गए जाने अनजाने पापों का हरने में समर्थ हो, अर्थात समाप्त करने में मैं आपका समर्पित कर समर्थन करता हूँ। इसके कारण हम बारंबार आपको नमस्कार करते हैं। अब इंग्लिश में, O lustre of the lamp, dew auspicious well wishing, healthy and wealthy, bowing to you for destroy of enemies evil thought. विद्यार्थी मित्रों, अब हम इस सृष्टि के निर्माण करने वाले भगवान विष्णु की स्तुति का यह श्लोक गाएंगे। मुखम करोति वाचालम पंगु लंघयते गिरिम यत् कृपातमहं वंदे परमानंद माधवम। माधवम यानी कौन? विष्णु भगवान। अब ये श्लोक समझाने से पहले मैं आपको एक कथा कहूंगी, यानी उनके बारे में कहूंगी। भगवान के गुणों का वर्णन करते हुए प्रभु की एक कृपा मिलती है। मुख हो वाचालम, मुख होय वाचालम, पंगु चढ़े गिरिवर गहन, दास कृपा सुदयाल, द्रवहु सकल खलीवल, गुरु तुलसीदास बाल रूप के भगवान। यानी जब भगवान विष्णु ने बाल रूप का अवतार धारण किया था, तब का ये वर्णन तुलसीदास जी ने किया था कि उनकी कृपा सभी पे बरसती रहे। यानी क्या इस श्लोक में कहा गया है कि ये, ये जो श्लोक है भगवान विष्णु की Vandana करने में, इस श्लोक में भगवान विष्णु की Vandana करने में आई है। इस समग्र जगत के पालनहार भगवान विष्णु का, विष्णु के महिमा, महिमा का वर्णन किया है, जिनकी कृपा से कौन चलने लगता है, कौन बोलने लगता है? मुकम यानी मूंगा और वाचालम यानी बोलने वाला, यानी जिनकी कृपा से बोलने वाला मूका व्यक्ति बोलने लगता है। और पंगु लंगयते गिरी यानी लंगड़ा जो है, लंगयते नहीं लांगना, किसको लांगते हैं? गिरिम यानी पर्वत। लंगड़ा आदमी माउंटेन को भी चढ़ने लगता है। ऐसे इसके ऊपर कृपा किसकी है? भगवान विष्णु की। यत कृपातम हम वंदे परमानंदम माधम, यानी मूंगे व्यक्ति को च-, बोलना सीखता, बोलना सिखाते हैं और लंगड़े व्यक्ति को चलना सिखाते हैं। वह भगवान की कृपा से वो बोलने लगता है और अपंग जो है चलने लगता है। वह भी पहाड़ को आसानी से पार कर सकता है। वैसे परम आनंद देने वाले भगवान की कृपा हमारे ऊपर सदैव बर का अर्थ, अब इसका अर्थ हम इंग्लिश में जानेंगे। I bow to the delightful God Shri Vishnu, whose grace makes the dumb speaking and gives strength of crossing mountain to the handicapped. Astu.